दोस्तों, हमारी सीरीज चल रही है Hugh Allen की बुक the lonely tiger, उसका अगला चैप्टर है the third kill. इसमें एलन बताते हैं कि ये उनकी ज़िंदगी का सबसे ज़्यादा आश्चर्यचकित करने वाला एनकाउंटर था tiger के साथ में। वो इसलिए नहीं कि tiger अचानक से आ गया था, तो इनको उम्मीद तो थी कि tiger अचानक से आ जाएगा, लेकिन इनको उम्मीद थी कुछ चिल्लाहट होगी, कुछ गुर्राहट होगी, कुछ किसी तरह की आहट होगी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। और उसके बाद जब ये दोबारा आ गया तो इनको लगा कि इनको दोबारा सोचना पड़ेगा जो जंगल की कहानियां हैं tiger के बारे में। इसके बारे में एलन बताते हैं कि ये फ्रूटलेस जागरण था और इनको जो पूरे लक्षण दिख रहे थे, लग रहा था कि सफलता नहीं मिलेगी। सबसे पहले इसकी शुरुआत हुई जब इनको किल के बारे में यानी कि शिकार के बारे में खबर मिली, वो दोपहर के साढ़े तीन बजे मिली थी। अब साढ़े तीन बजे सर्दियों के दिन में शाम होने वाली होती है और जो खबर आई थी कि शिकार किया गया है पाँच मील की दूरी पर, बहुत कम टाइम था तैयारी करने के लिए, वहाँ पहुँचने के लिए Machan या जो भी तैयारी करनी है उसका टाइम नहीं था। लेकिन इनके जो सिक्स सेंस थी, कॉमन सेंस थी, वो भी बोल रही थी कि चलो यार चलते हैं, सक्सेस नहीं मिलेगी लेकिन जाएगा क्या, थोड़ी मेहनत ही जो जाएगी, ट्राई करते हैं, क्या पता सक्सेस मिल जाए। और इनको अपना फ़ायदा नुकसान भी दिख रहा था क्योंकि ये जानवरों को मारने वाला tiger था और इनके पास अपनी स्टेट में भी इनके पास बहुत सारे जानवर थे। इनको लगा अगर उसको मारा नहीं गया तो मेरे बहुत सारे जानवर मार देगा। बीस मिनट के अंदर जब इनको शिकार की खबर मिली थी, ये चल पड़े थे रास्ते में मोगरा की तरफ। ये उस गांव पे एक घंटे में ही पहुंच गए और वहां के मुखिया से मिले और कुछ और आदमी खड़े थे वहां पे। कुछ मिनट में इन्होंने सारी जानकारी ले ली और पता चला कि दिन के बीचों बीच यानी कि बारह एक बजे दो बजे tiger ने शिकार किया था, गाय मारी थी और उसको घसीट के ले गया था एक रवीन यानी पहाड़ी नाले की तरफ। और दो बजे करीब उसकी लाश मिल गई थी गांव वालों के और उन्होंने उसके पास में ही एक Machan भी तैयार कर दिया था। और उसके बाद जब Machan उन्होंने बना दिया था तो उस गाय की लाश को बांध दिया था मजबूती के साथ कि शेर यानी कि tiger उसको फर्दर आगे कहीं खींच के ना ले जाए तो सारी तैयारियां बेकार हो जाएंगी। तो उसको जब बांध दिया गया था उसके बाद एलन को खबर पहुंचाई गई थी। अब ये बोल रहे हैं सारी तैयारी पूरी थी और अगर Machan प्रॉपर बना होगा और सही एंगल पे बना होगा तो सक्सेस मिलने के पूरे पूरे चांसेस थे। अब ये वरांडे में जिस कुर्सी पे बैठे थे तो वहां से उठे और मुखिया से बोला और कुछ बाकी है, यानी और कुछ बताना बाकी है। अब मुखिया ने बोला कि नहीं। इसका मतलब था कि सारी जानकारी इनको दे दी गई है और इनके मन में जो थॉट आ रहे थे कि इन्होंने पूरी कहानी नहीं सुनी है, तो इनको भी लगा कि इन्फॉर्मेशन मिल गई है। अब एलन बोलते हैं कि जो जंगल में रहने वाले आदमी थे उनके बारे में अगर मैं कहूँ तो कई बार वो बहुत ही इम्पोर्टेंट जानकारी नहीं बताते हैं। अगर उनको लगता है कि उनके जानवरों को नुकसान है और आपकी प्रेजेंस से tiger वहाँ नहीं आएगा और शिकार बनेगा, तो कुछ बातें छुपा लेते हैं और उसके बाद फिर Machan पे वो बैठे तो रहने देंगे आपको, लेकिन वो वेस्ट ऑफ टाइम है क्योंकि tiger वहाँ पे आएगा ही नहीं। लेकिन यहाँ के जो जंगल वाले थे वो सिंपल लोग थे। ये बोले कि अगर वो कुछ छुपा भी रहे होते और दो चार सवाल दागे जाते तो उनकी बातें निकल आती। तो ये उन लोगों जैसे नहीं थे जो बातें छुपा लेते हैं, ये सीधे और साधारण लोग थे। अब इन्होंने एक सवाल पूछा कि जब वो Machan बना दिया और वो चार लोग वहां से चले आए, उसके बाद उस Machan के पास में कोई था क्या? अब इस बात का जो मुखिया ने जवाब दिया तो थोड़ी आवाज के साथ में हिस्से की आवाज निकली। रीजन, पान थूका उसने, क्योंकि वो मुंह में पान भर के बैठा था, तो बोलने के पहले उसने पिचकारी से निकाली पान की और पान की पीक दूर तक थूकी। अब इस चीज का मतलब था कि वो इस क्वेश्चन को अवॉइड करना चाहता था। जवाब ना देके उसने पान थूकने के लिए बहाना मार दिया था। अब अगर आप बहुत पोलाइट हैं और बार बार इस क्वेश्चन को नहीं करते तो आपके पास दो ही तरीके हैं, या तो आप हाँ मानिए या फिर इसको ना मानिए। लेकिन इन्होंने बार बार पूछना सीखा था तो उन्होंने दोबारा पूछा, उस सवाल को जाने नहीं दिया, छोड़ा नहीं। तब मुखिया बोला कि पूरे गांव को पता था कि गाय मार दी गई है, तो वो आधे घंटे पहले तक, मतलब अभी साढ़े तीन बजे चले थे, चार बजे की बात है, साढ़े तीन बजे तक लोग Machan के आसपास घूम रहे थे। अब ये बोले कॉमन सी बात है कि भारत में जब इंसानों का, इंसानों की भीड़ कहीं जाती है तो उसमें बच्चे भी होते हैं, वो उतने ही बदमाश होते हैं जितने पूरे विश्व के बच्चे होते हैं। वो हर चीज़ को जानना चाहते हैं, यहाँ जाएंगे वहाँ जाएंगे। और बोले इसमें जो दो बच्चे थे इस ग्रुप में वो भी वैसे ही थे। अब सबके मन में क्यूरियोसिटी थी कि वो गाय मरी है, कैसी है, कहाँ है, तो सारे लोग देखने के लिए उसको गए थे। हालांकि सबको बोला गया था कि वहां मत जाना। अब एलन ने पूछा और कुछ बाकी है बताना, तो फिर मुखिया उठा, फिर उसने पिच से पान की पिचकारी थूकी। ये समझ गया अभी कुछ और बाकी है जो सुनना बाकी है और इससे भी खतरनाक बात ये बोलेगा। तो उसने बोला कि जब सारे लोग वहां गए तो भगदड़ सी मची थी और भागे थे तो खूब सारी धूल भी उड़ी थी। उन्होंने कहा धन्य है भाई। अब इन्होंने कहा दो और चरवाहों का झुंड था, उनसे भी पूछ लिया जाए, हो सकता है उन्होंने कुछ बातें मुखिया से छुपाई हों। तो उन्होंने कहा वो कहाँ हैं दो झुंड जो कि बाद में आए? तो मुखिया ने हंसते हुए बोला वो नालायक निकम्मे वापस नहीं आए हैं, वो दूसरे गांव चले गए हैं, उनको पता है कि उन्होंने ऑर्डर नहीं माना है और यहाँ उनका क्या हाल होने वाला है, तो वहीं रुक गए हैं। उस जगह का नाम है बंदा खेड़ा और वहाँ उनकी ग्रैंड मदर का घर है। ये बोले कल तक हमें नहीं मिलेंगे, लेकिन हमारे दिमाग में उन्होंने जो किया है वो यादें ताज़ा है, तो जब वो आएंगे तो उनका स्वागत सत्कार उसी तरीके से होगा जैसा आज होने वाला था। अब ये जा तो रहे थे लेकिन उनको बहुत ज़्यादा उम्मीदें नहीं थी, क्योंकि इनको पता था कि जब tiger ने किल किया है तो कोई बहुत ज़्यादा दूर आराम नहीं कर रहा होगा। पहले तो Machan बनाया, Machan बनाने के बाद पब्लिक पहुंची, पब्लिक के बाद भगदड़ मची, धूल उड़ी। अब वो tiger वहाँ नहीं होगा, कहीं दूर होगा और अपने डिनर के लिए कुछ नया तलाश रहा होगा। लेकिन ये फिर भी जा रहे थे क्योंकि वो था tiger और उसके बारे में कुछ भी प्रिडिक्शन नहीं किया जा सकता था। वो वही करता है जो उसका मन होता है। चार आदमी अपने कंधे पे कुल्हाड़ी लेके इनके साथ जाने के लिए तैयार खड़े थे कि उनको गाइड करे कि कहाँ Machan बना है। उस रास्ते का तीन चौथाई हिस्सा तो उन्होंने तेजी के साथ कवर किया। उसके बाद ये धीमे धीमे चलने लगे और एक पीपल का पेड़ था जिसके नीचे Machan बना हुआ था। आदमी ने धीरे से इशारा किया कि वो वहाँ पे Machan है, तो बिल्कुल ये चुप चुप सधे हुए कदमों से चलने लगे। अब जब आदमी साथ में जा रहे थे, इन्होंने आदमियों को रोक दिया कि भाई जब Machan दिख ही रहा है तो क्यों ना मैं अकेले जाऊं। पास में ग्रासलैंड था, कई सारी झाड़ियां थी, टाइम हो गया था और tiger पक्का उठ के खड़ा हो गया होगा और अपने शिकार की तरफ बढ़ रहा होगा। तो बिना मतलब में चार आदमी जाएंगे, आहट होगी और उनको पता चल जाएगा, तो मैं दबे कदमों से अकेला ही जाता हूँ। अब जब वो आदमी चले गए तो इन्होंने अपनी राइफल चेक करी, उसके बाद अपने कान लगाए जंगल की साउंड की तरफ, क्योंकि tiger लेपर्ड इनकी प्रेजेंस जंगल की साउंड से ही मालूम चलती है। तो चिड़िया बर्ड्स लौट रही थी, अपने सोने की तैयारी में थी, लेकिन कोई भी चिड़िया या बर्ड इतनी उत्साहित या उतनी एक्साइटेड नहीं थी कि लगे कि tiger यहाँ पे है, क्योंकि अगर tiger होता तो अलार्म कॉल कर रही होती और दूसरों को बता रही होती। अब ये धीरे धीरे घास पे चलते हुए जा रहे थे, कोई मूवमेंट नहीं हो रही थी, सामने Machan दिख रहा था, बीच बीच में रुक जाते थे, फिर ये जंगल की साउंड सुनते थे। तभी अचानक इनकी आंख के कोने में इन्हें कुछ हरकत दिखी। अब इनको वैसे तो कोई आहट नहीं हो रही थी, लेकिन इनके लेफ्ट हैंड साइड पे जो झाड़ियां थी थोड़ी दूर पर कुछ हिलने की आहट सी हुई। अब इन्होंने अपना मुंह उस तरफ कर लिया जिस तरफ से आहट आ रही थी, वो आहट रुक गई। अब ये पूरे अपनी आंखों से स्कैन करने लगे झाड़ियों को कि कहीं पे इनको कुछ दिख जाए जो इस जंगल का ना हो, जंगल के बाहर का हो, मतलब पेड़ पौधों से रिलेटेड ना हो। एक जगह इनको लगा कि कुछ ब्राउन रेड सा दिख रहा है। अब ध्यान से देखा तो एक बड़ा सा जानवर घास के अंदर बैठा हुआ था। अब इनको लगा कि ये tiger ही है और इनके ऊपर अटैक करेगा, लेकिन उसने अटैक नहीं किया। अब इनको काली काली नाक भी दिख रही थी, फिर भी कुछ नहीं हुआ, ना तो कान हिले ना पूंछ हिली, कोई भी हरकत नहीं हुई। बड़ा ध्यान से उन्होंने देखा, नाक की तरफ धीरे धीरे बढ़े तो वो एक बछड़ा था जो कि मरा हुआ था, ब्राउन कलर का बछड़ा, और उसके गले में निशान थे tiger के दांतों के, मतलब tiger ने बछड़ा भी मारा था। अब इनको मुखिया की बात याद आई कि वो पूरी बड़ी सी गाय थी, और जनरली क्या होता है कि झुंड में tiger सबसे बड़ी गाय को मारता है, उसका पेट अच्छे से भर जाए। इन्होंने कहा इसने कितना मुझसे झूठ बोला है, ये नहीं बताया कि बछड़ा है। हालांकि ये बात का शिकार के tiger के आने से कोई रिलेशन नहीं है कि बछड़ा मारा है तो नहीं आएगा, गाय मारी है तो आएगा, क्योंकि अगर बछड़ा पे नहीं आना होता तो tiger मारता ही क्यों। लेकिन इंफॉर्मेशन गलत दी गई थी, इस बात पे इनको गुस्सा आ रहा था। अब हुआ यह कि जब, क्योंकि Machan के पास में गाय को बांध दिया गया था, गाय मतलब बछड़ा, लेकिन अभी वो वहां पे नहीं थी, अभी वो घास के अंदर थी और हिलते, इनको हिलने डुलने की आवाज़ भी आई थी। तो ये सोचने लगे, हुआ यह है कि गाय के पास में यानी बछड़े के पास में tiger आया, खींचा, tiger की ताकत के सामने रस्सी की क्या औकात, उसने तोड़ दिया, खींच के दूर ले जा रहा था, उसी टाइम पे इनकी आहट हुई। मतलब जिनको हिलने की आवाज़ आई थी वो tiger बछड़े को खींच रहा था। देखा इन्होंने केवल मरा बछड़ा है, tiger दाएं बाएं सरक लिया। अब बछड़े के आसपास इन्होंने देखा कि घसीटने के निशान है क्या, तो नहीं थे। तो ये समझ गए कि tiger जो है उस बछड़े को मुंह में उठा के लेके जा रहा था और इनकी आहट हुई तो उसने रख दिया और चला गया। और उस बात के सबूत मिल रहे थे, वहां जो घास थी वो दबी हुई थी। लेकिन फिर उन्होंने देखा कि जो दबी थी तो उससे इनको आइडिया लगा कि यहीं पे भगदड़ मचाई थी tiger ने जब झुंड पे हमला किया। और वो जो हमला किया तो ये जो बछड़ा मारा है ये पहला नहीं दूसरा शिकार है। तो अभी तक जितने इनके मन में थॉट आए थे सारे गलत साबित हो गए, क्योंकि मुखिया ने बोला था पूरी पूरी गाय है और यहाँ मिला था बछड़ा। तो उन्होंने सोचा कि देखो मुझे बछड़े को गाय बोल दिया, इसका मतलब गाय और है जो बंधी हुई है और ये बछड़ा सेकंड शिकार है। अभी सोच रहे हैं कि जो वो झाड़ियाँ हिली थी वो क्या था, ये समझ गया भाई वो तो हिली थी और मरा हुआ बछड़ा तो नहीं हिला सकता है, इसका मतलब tiger आसपास ही है। तो इन्होंने सोचा कि वो उसको ड्रैग करके नहीं ले जा रहा था, इसको खाने के लिए आ रहा था, जो सेकंड किल था उसको खाने के लिए आ रहा था। अब जो जमीन थी वो बड़ी हार्ड सरफेस थी, तो किसी तरह के पगमार्क मिलने के कोई चांसेस नहीं थे। झाड़ियों में देखा कहीं से कुछ पीले पीले बाल मिल जाएं, वो भी नहीं मिल रहे थे। अब ये बोल रहे थे फिफ्टी फिफ्टी चांसेस थे कि यहाँ tiger था कि नहीं था। ये भी चांसेस है कि किसी झाड़ी पे कोई चिड़िया बैठी हो, इनकी हाथ से उड़ी हो और वो झाड़ी हिली हो। अब इन्होंने सोचा कि जो जिस काम के लिए आए थे वही किया जाए, उस गाय को वॉच किया जाए जो कि Machan के पास में है। इनके राइट हैंड साइड में एक पगडंडी सी जा रही थी जो कि जंगल में शिकार के लिए यूज की जाती थी। अभी उसमें आगे बढ़े तो उनको क्लियरली Machan दिख गया। Machan के पास में एक वाइट कलर की गाय, उसको जरा सा भी खाया नहीं गया था। अब ये फिर शांति के साथ खड़े हो गए और सुनने की कोशिश करने लगे कि जंगल में किसी तरह की आहट, कोई कॉल, कोई आवाज़।
बर्ड्स की नॉर्मल कॉल आ रही थी, अंधेरा अच्छा खासा हो गया था, किसी तरह की टाइगर की कोई आहट नहीं थी। अब इन्होंने कहा कि ये क्या बकवास इन्होंने इंतजाम किया है, दो गाय मारी गई हैं, एक ही Machan बनाया है। इसका पर्पज़ ये था कि एक Machan से कैसे होगा, ऐसा बनना चाहिए था जो बीच में हो, क्योंकि ये बैठे रहेंगे गाय पे, उधर वो बछड़ा खा के चला जाएगा। और Machan बना था नौ फीट की हाइट पे, और ऐसा बना था जैसे कौए का घोंसला हो। अब इन्होंने सोचा कि tiger ने सारी आहटें सुन ली होगी कि गाय के पास Machan बन रहा है, तभी वो उस बछड़े को खाना चाहता था, और बछड़े के पास उसने मेरी आहट सुन ली है, तो अब उम्मीद तो नहीं है कि वो आएगा। अब इनको एकदम ठंडा पसीना आ गया, क्योंकि वो बछड़ा अच्छा खासा भारी था, उसको यहाँ के खींच के लाना गाय के पास बहुत ही मुश्किल काम था अकेले। लेकिन इन्होंने किया, ये बछड़े को घसीट के लाए और पूरी तरह से पसीने से भीगे हुए थे, और जो घसीट के ला रहे थे तो घिसटने की अच्छी खासी आवाज़ हो रही थी। tiger जहाँ भी बैठा होगा पक्का सोच रहा होगा ये मेरे डिनर के साथ क्या किया जा रहा है। जब वह वहाँ पे ले आए, गाय के पास इन्होंने रख दिया बछड़े को, अपना बैग ऊपर टांगा और फिर Machan पे चढ़ गए। अब एक बार जब Machan पे सेटल हो गए तो उन्होंने अपना पाइप जलाया ताकि इनको थोड़ा आराम मिले। अब दोस्तों आप अक्सर देखते होंगे कि ये सिगरेट, जिम कॉर्बेट सिगरेट जलाते थे, एंडरसन और एलन पाइप। तम्बाकू की बहुत स्मेल होती है, सिगरेट की बहुत स्मेल होती है, दूर से मालूम चल जाता है। फिर जहां ये जरा जरा सी आहट छुपाते थे वहां ये सिगरेट कैसे पी लेते थे? वो इसलिए कि tiger की स्मेलिंग पावर इतनी दूर की नहीं होती है। जब तक tiger के पास में कोई स्मेल नहीं होगी तभी वो सूंघ पाता है। अब वैसे तो एलन का रूल था शिकार पे जाने का कि ये स्मोक नहीं करते थे जब तक कि काम खत्म ना हो जाए, लेकिन आज उनको लग रहा था कि अगर ये सुबह तक भी स्मोक करते रहें तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, क्योंकि उनको उम्मीद तो थी नहीं कि tiger आने वाला है। अब बोले वैसे कोई भी समझदार tiger इतनी शोर शराबे, इतनी आहटों के बाद आएगा नहीं। हालांकि वो इस शिकार का ओनर है, मालिकाना हक रखता है, उसने मेहनत से मारा है, उसको देखने जरूर आएगा। लेकिन जब वो आएगा भी और नौ फीट की ऊंचाई पर Machan दिख रहा है तो फिर वो दूर हो जाएगा, क्योंकि सूंघ नहीं सकता है, देख तो सकता है। अब जब तक इनका आधा पाइप खत्म हुआ था तब तक रात पिच डार्क हो चुकी थी, घनघोर अंधेरा। अब आसपास के पेड़ भी एकदम काली दीवार सी लग रहे थे। हल्का सा उजाला अगर कहीं दिख रहा था तो पेड़ के पत्तों के बीच से आकाश में हल्की हल्की से जो चंद्रमा के आने वाली लालिमा दिखती है वो दिख रही थी, और नीचे हल्की ब्लर में सफेद सफेद गाय दिख रही थी। अब इन्होंने स्मोक करना बंद कर दिया और इनको पूरा जो घसीटने की आवाज़ है वो रिकलेक्ट करने लगे, और ये सोच रहे थे कि जब ये घसीट रहे थे हो सकता है tiger ने इनको देख लिया हो। अब इनको लगने लगा कि जब ये घसीट रहे थे उसको और बछड़ों को और गाय को पास में रख रहे थे, हो सकता है tiger दूर रहा हो, क्योंकि इस बात के पूरे चांसेस हैं। रीजन, अगर tiger पास में रहा होता तो बर्ड्स बोल रही होती, दूसरे जानवर कॉल कर रहे होते, कोई कॉल नहीं हो रही थी। दिन का टाइम था, टाइगर के छुपने का तो टाइम था नहीं कि किसी ने देखा नहीं होगा। तो बोले बिना मतलब मैं शंका कर रहा हूँ कि टाइगर नहीं आएगा, हो सकता हो ये सारा मैटर टाइगर को पता ही ना हो। अब ये सोच रहे हैं कि वो जो दो ग्रुप थे चरवाहों के जो बाद में यहाँ पे भगदड़ मचाई थी, उनके चलते उसी टाइम पे टाइगर दूर चला गया हो। अब ये सोचने लगे कि ये नॉर्मल टाइगर है कि सिर्फ जानवर मारने वाला टाइगर है। यहाँ पे इनका जो पर्पज़ है बोलने का कि एक टाइगर था जो कि जानवर को उठाने के लिए फेमस था, ये वो वाला टाइगर है कि नॉर्मल टाइगर है जो कुछ भी दूसरे जानवर, जंगली जानवर भी मारता है, गलती से कभी पालतू पशु भी मार देता है। और जो जिसको ये सोच रहे थे वो जंगली जानवर मारता ही नहीं था, वो पालतू पशु ही मारता था। अब गांव के लोगों ने एलन को बताया था कि ये जो टाइगर है नया आया हुआ है और ये जानवर जो मारा है ये जस्ट कैजुअल है, नॉर्मल वे में मार दिया है, ये वो वाला कैटल लिफ्टर नहीं है। अब इन्होंने सोचा गांव के लोगों को पता है कि कौन उनका जानवर चुराता है, कौन उनका जानवर मारता है, लेकिन यह भी तो पक्का है कि इन गांव वालों को दूसरा शिकार यानी जो बछड़ा मारा था उसके बारे में कोई जानकारी नहीं थी। तो ये बोल रहे हैं कि वो कैटल लिफ्टर था कि दूसरा टाइगर था, ये वो क्यों सोच रहे थे? क्योंकि ये हो सकता है कि टाइगर नया नया आया हो, कहीं से घायल हो और अब ये असली शिकार ना कर पा रहा हो और ये ढूंढ रहा हो आसान शिकार। तो पहला आसान शिकार होता है पालतू जानवर और दूसरा इंसान। अब इनके दिमाग में थॉट्स आने लगे कि कितना ज़्यादा अवैध शिकार चल रहा है इस इलाके में, हो सकता है किसी ने गोली मारी हो, ये घायल हो, अब ये मैन ईटर बनने की कगार पे हो। अब इनको एक घटनाक्रम याद आया पहले का, जब बिल्कुल मिलता जुलता था, जैसे ये आज थे Machan के ऊपर, ऐसा ही एक दूसरा वाक्या था। अब उसमें सुबह शिकार किया गया था, ये Machan पे थे, उनके मन में थॉट था कि शायद टाइगर आएगा। टाइगर 11 बजे आया था, गुर्रा रहा था और उसके पैर पे गोली का एक निशान था। उसको पता था टाइगर को कि पेड़ के ऊपर एलन बैठे हैं, लेकिन वो वहां तक चढ़ नहीं पाया, मतलब ज़्यादा हाइट पे नहीं थे, क्योंकि उसके पैर में एक रीसेंट बुलेट शॉट था, किसी अवैध शिकारी ने मारा था। अब ये इस Machan के बारे में सोचने लगे। ये Machan सिक्योर तो था लेकिन काफ़ी बड़ा था, अगर ये खुद बनाते तो इतना बड़ा Machan नहीं बनाते। अब प्रॉब्लम क्या थी कि कहीं पे बहुत ज़्यादा घना बना दिया था, कहीं पे बहुत ज़्यादा पतला बना दिया था, और एक टाइगर इस बात को भांप लेता है। और ऐसा टाइगर जिसको अभी अभी गोली मारी गई हो वो तो कुछ ज़्यादा ही सूंघ सूंघ के चलता है। कॉर्बेट के टाइम पे आपने ठाक मैन ईटर वगैरह में सुना था कि जिस पेड़ पे भी उसको Machan का डाउट था या जिस पेड़ से उसको गोली मारी गई थी, वो कभी भी अपने शिकार को उस पेड़ के नीचे से लेके नहीं जाता था, चाहे कितना लंबा राउंड लेना पड़ जाए, वो दूर से निकलता था। अभी केवल 9 फीट की दूरी पर था। 9 फीट आप समझ लीजिए कि इंसान की हाइट 6 फीट होती है, 3 फीट ज़्यादा। तो अगर टाइगर बदला लेने के लिए आ रहा है तो 9 फीट नहीं, टाइगर तो आपको पता है कि 12 से 15 फीट तक जंप कर लेता है।
लेकिन अगर वो बदला लेने के मूड में है तो सिर्फ खड़ा होगा और पंजा मारेगा तो भी नौ फीट पहुंच जाएगा। अब इनके मन में थॉट आ रहा था कि और ऊपर चढ़ जाए पेड़ के ऊपर, लेकिन इस टाइम पे वो समझदारी नहीं थी, क्योंकि tiger इनको लग रहा था अगर आया होगा तो आसपास ही होगा, बहुत ही ध्यान से स्कैनिंग कर रहा होगा, सुनने की कोशिश भी कर रहा होगा, देखने की भी कोशिश कर रहा होगा। अब ये सुनने की कोशिश कर रहे थे क्योंकि नीचे पत्तियां थी, सूखी पत्तियां थी, अगर कहीं पे पैर रखता और ये ध्यान देते तो इनको आहट सुनाई देती। अब इनके मन में ख्यालात आ रहे थे कि भाई खतरा भी है नौ फीट पे, और ठंड भी बहुत हो गई थी, रात के नौ बज गए थे, इनको कपकपी आने लगी थी। तो अपने साथ जो झोला लाए थे, बैग लाए थे, उसमें से इन्होंने थर्मस निकाला और कॉफ़ी पी। तब थोड़ा इनको आराम आया। फिर ये जंगल की आहट सुनने लगे। जंगल में शांति थी और दूर जो गांव थे वहां से इनको आवाज़ें आ रही थी, कुत्तों के भौंकने की आवाज़ और जो खेत की रखवाली और जानवर की रखवाली के लिए लोग आहट करते हैं, ड्रम बजाते हैं या छोटे छोटे टीन के कनस्तर बजाते हैं, उसकी भी आहटें आ रही थी। लेकिन इनको अपने आसपास जो आवाज़ें आ रही थी वो नॉर्मल जंगल की आवाज़ें थी। झींगुर बोल रहे थे, कुछ बर्ड्स बोल रही थी, कुछ चूहे या इस तरह के रॉडेंट्स निकल के जा रहे थे, हवा की आवाज़, मतलब कुछ भी अनईजी नहीं था, कुछ भी अननेचुरल नहीं था उस आवाज़ में कि कोई डिस्टर्बिंग एलिमेंट आ गया हो। अब रात के बारह बजे के बाद का टाइम था, इनको अच्छी खासी ठंड लग रही थी और इनका मन किया कि थर्मस खोलें, फिर से कॉफ़ी पिए। हाथ ठंडे हो चुके थे, जोर लगाया तो खुल नहीं रहा था ढक्कन, थोड़ी ज़्यादा ताकत लगाई तो कट्ट से आवाज़ आई और बस जैसे ही वो कट्ट से आवाज़ आई, राइट हैंड साइड में अचानक से कोई आहट हुई। इन्होंने सिर घुमाया, इनको अपनी धड़कन भी सुनाई दे रही थी और वो जो आवाज़ थी वो ऐसी आवाज़ थी कि कोई बड़ा सा पंजा पत्ते पे रख दिया गया हो। फिर वो आवाज़ दोबारा आई, इन्होंने कहा फिर आवाज़ आई। अब इनको लग गया था कोई भारी भरकम जानवर Machan की तरफ बढ़ रहा है, वो क्या हो सकता है। अब इन्होंने सोचा कि हाइना यानी लकड़बग्घा, जैकल यानी सियार भी हो सकते हैं, जो कि शिकार को खाने या अगर tiger आसपास नहीं है तो आते हैं। अभी मैंने दोनों का नाम हिंदी इंग्लिश में बोले क्योंकि किसी सब्सक्राइबर ने रिक्वेस्ट करी है, साउथ से हैं वो, कि उनको हिंदी समझ में तो आ जाती है उनको और उनके बच्चों को, लेकिन जानवरों के नाम नहीं समझ पाते। तो उन्होंने कहा था कि जब भी आप जानवर के नाम हिंदी में बोले एक बार इंग्लिश में बोलते हैं, क्योंकि लकड़बग्घा वो नहीं समझ सकते, हाइना वो समझ लेंगे, सियार नहीं समझ सकते, जैकल समझ लेंगे। लेकिन थोड़ी देर में इनको आइडिया लग गया कि ये जैकल या हाइना नहीं है, ये tiger ही है। अब इन्होंने अलर्ट रहते हुए धीरे धीरे थर्मस को साइड में रख दिया। बैरल इनकी गोदी में थी, बंदूक की बट इनकी जांघों यानी थाइस के ऊपर रखी हुई थी। अब धीरे धीरे इनके हाथ बंदूक के ऊपर बढ़ने लगे। एक हाथ से ऐसे धीरे से पकड़ा, एक हाथ से ऐसे उठाया, बड़े ही धीरे धीरे बिना आवाज किए इन्होंने कंधे पे पोजीशन ली मजल उस तरफ पॉइंट की जहां पे गाय थी, क्योंकि टाइगर वहीं पे आता, वहीं पे इनको शिकार मिलना था। अब इनके दिमाग में फिर से थॉट आ रहे थे कि क्या टाइगर वहां पहले से था जब इनके फ्लास्क के ढक्कन की आवाज़ आई, या उसने वो नहीं सुनी, और अगर उसने सुन ली तो वो अलर्ट हो गया होगा, लेकिन उसके बाद भी वो आगे क्यों बढ़ रहा है, ये सब इनके मन में थॉट चल रहे थे। अब इनके दिमाग में वो टेंशन चल रहा था, लेकिन जो इनकी घड़ी थी उसकी जो पॉइंट्स चमक रहे थे उसकी तरफ इनका ध्यान गया। अब करीब पाँच मिनट हो गए थे और अभी तक टाइगर ने कोई दूसरी आवाज़ नहीं की थी। अब ये सोच रहे थे कि बड़ा ही ध्यान से देखना पड़ेगा क्योंकि टाइगर उनके पास में ही है, ये बहुत ही नीची हाइट पे है, नाइन फीट पे है। अभी सोच रहे थे वो क्या करने वाला है, वो शिकार की तरफ जाने वाला है कि यहाँ से भागने वाला है कि Machan पे कूदने की तैयारी कर रहा है। अब इनको पता चल गया कि टाइगर अभी भी यहीं है, क्योंकि लेफ्ट साइड से एक आवाज़ आई, वो पत्ती की आवाज़ थी और ऐसा लगा जैसे कि एक पंजा उस पर रखा गया है। फिर इनको लगा कि टाइगर लेफ्ट हैंड साइड को चला गया है। उसे लगा कि यहाँ Machan बना है और Machan के ऊपर कुछ ऐसा है जिसे यहाँ नहीं होना चाहिए था। लेकिन जैसा कि टाइगर को जानते थे कि वो जाएगा नहीं दूर, करीब एक घंटे तक घूमता रहेगा पेड़ के आसपास, बीच बीच में बैठेगा रेगुलर इंटरवल्स के साथ में, ये जानने की कोशिश करेगा कि क्या Machan के ऊपर कोई है। तो इनको बिना आहट किए, बिना हिले डुले बैठना होगा। अब ये बिल्कुल ध्यान से अपने घड़ी की वो चमकने वाली सुइयां देख रहे थे। करीब तीस मिनट हो चुके थे जब लास्ट आवाज़ आई थी। अब ये बहुत बुरी तरह थक चुके थे, इनके पैरों में क्रैम्प आ गया था। इनका बड़ा मन कर रहा था कि पैर को सीधा कर लें, लेकिन पास में ही टाइगर था, एक गलती सब काम खराब कर देती। एकदम से ऐसा जैसे कि स्टील के बने हो इनके पैर, ऐसे मोड़ के बैठे रहे पूरी ताकत लगा के। अब थोड़ी देर बाद Machan के सामने की तरफ से इनको लगने लगा कि चल के कोई भारी भरकम जानवर पत्ते दबाता हुआ आ रहा है। इन्होंने कहा आ गया। अब ये समझ गए कि उसकी शार्प आई जो तेज देख सकता है वो, उसको इन्होंने धोखा दे दिया है और वो Machan के ऊपर क्या है, कुछ हिला नहीं डुला नहीं। तो उसने कहा नॉर्मल सी बात है, अब वो आ रहा है खाना खाने। अब वो धीरे धीरे आ रहा था, लेकिन एक जगह करीब इनके लेफ्ट साइड, इनके लेफ्ट हैंड साइड पे करीब चालीस गज की दूरी पर अचानक से वो रुक गया। अब इन्होंने सोचा क्या उसने मुझे पहचान लिया है, क्यों रुक गया है। इनकी बंदूक की बैरल पर टॉर्च लगी थी, तो उसके स्विच की तरफ इनकी उंगली जाने लगी, क्या लाइट जलाऊं और यहीं से मार दूं। अब वो फिर रुक के फिर दोबारा चलने लगा, तो ये समझ गए कि वो फाइनल चेक कर रहा था कि भाई कोई खतरा तो नहीं है। तभी एक जोरदार से बड़ी आवाज़ आई और जहां ये शिकार था उससे कोई बहुत ज़्यादा दूरी नहीं थी। अब ये जिस तरह से बैठे थे एकदम से इनकी नर्व्स जाम हो गई, ये किसकी आवाज़ है। अब जैसे वो चीख की आवाज़ आई, एकदम से टाइगर की दहाड़ की आवाज़ आई। उसने एक पलटी मारी और उसी तरफ जाने लगा, उसके जाने की आवाज़ आ रही थी। अब इनके अब पूरे जंगल में किसी तरह की कोई आवाज़ नहीं थी। आवाज़ सुनाई दे रही थी तो इनको अपनी धड़कन की, और इनके दिमाग में थॉट आ रहे थे कि आखिर वो था क्या।
तो चलिए दोस्तों, ये लंबी स्टोरी है, इसको दो पार्ट में करेंगे। तो अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट, वंदे मातरम।